गुलाया गया है ये बड़ी खुबर आपको बता दें फीजेपी के सभी मुख्यमंत्री, डेपुटी यानि उप्पुख्यमंत्री सबको गुलाया गया है दिल्ली अधिक ख़बर के था हम्रुक्रेट, स्पेशल रिपोर्ट में ब्रेक के लिए देश्ट्रोन आधी बागते ख़ब्रों के लिए आप देखते रहें हैंगे आच बैठेंगे और बैठ पर इसके उपर भी हम दोंगे करेंगे वहीं दूसरी तरफ उधव ठाकरे के चेहरे पर विक्री मुस्कान को देखिए जो बता रही है कि लूग सभा चुनावों में उनका प्रदर्शन उम्मीदों के मुताबिक रहा इस प्रदर्शन ने तूट के ब शरत पवार गुट को आठ सीथ मिली है जबकि पिछले चुनावों में शांदार प्रदर्शन करने वाली बीजेपी को इस चुनाव में जटका रगा है बीजेपी को नौ सीथ मिली है शर्मसेणा शंदेग गुट को साथ और एन्सीपी अजित को एक सीथ मिली जाहिर सी बात है चुनाव प्रधान मंत्री के लिए था और अब महा विकास अगारी का प्रदर्शन अगर विधान सवा चुनावों के दौरान भी जारी रहा तो महा युती की हारता है अब सरकार के दायत्मों से मुक्ति बान रहे है जबकि महा विकास अगारी के हॉस के बुलंद है उद्धव ठाकरे जन्धी राज्यक के दौरे पर निकलने का ऐलान कर चुके है वहीं संजर आउप दावा कर रहे है कि इसी साल होने वाले विधान सवा चुनावों में उनकी जीत पकी है मैं दावा के साथ कियता हूँ विधान सवाब जीते हैं हम जन्धा के साथ और महाराश्टर के साथ धोका नहीं करेंगी जन्धा हमको माफ नहीं करी या अगर हमने ये कदम उठाए फिलान लोगसवा चुनावों के बाद वीजेपी महाराश्टर विरान सवा चुनाव की तयारियों में जुटने करिये तयार है क्योंकि लोगसवा चुनाव के नतीजे चेतावनी है लोगों का मन नहीं मदला तो महाराश्टर की टूट-पूट के बाद महायूती की राह कठिन हो सकती है नीलेव शुक्ला, जी नीनिया यहां दोती छोड़ी से ब्रेका है आब बने वही है जी भारत के साथ आप कड़ों के साथ यह पूरी रिपोर्ट देखिए यहां दी आप में श्रास की बर्यास हो हम को सीटे कम मिली है यूपी में समाचबादी पार्टी की 37 सीटों ने ही बीजेपी को वहमत से दूर कर दिया 2019 में समाचबादी पार्टी को सिर्फ आप सीटे मिली थी 2024 में ये बढडर 37 हो गई जो पिछले चुनाफ से 32 ज्यादा है 2024 में बीजेपी को 240 सीटे मिली बीजेपी 272 के जादूई आकड़े से 32 सीटे कम लाई है समात बादी पार्डी की जीत बीजेपी को बहुत नहेंगी पड़ी लगातार तीसरी बार बीजेपी बहुमत का आकड़ा पाले से चूप गई और इसकी वज़े है वो गलतिया जिसने बीजेपी का खेल बिगाड़ दिया यूपी में बीजेपी ने 48 सीटों पर पूराने सांसदों का टिकेट रिपीट कर दिया इन मेंसे 20 सांसद एंटी इंकम्बेंसी की वज़े से चुना भार गए 24 के चुराओं में बीजेपी की इलेक्शन वशिनग्री में वो दिक्कतें दिखी जिसका शिकार 2014 और 2019 में दूसरी पार्टिया थी बीजेपी ने था खुद मान रहे है कि उम्मीदबारों में ज़रुरत से ज्यादा कॉन्फिडेंस था और ज्यादतर सीठों पर इसी की वज़े से हार मिली सबसे ज़्यादा लोगों को यह ओवर कान्फिडेंस था यह मैसूस करते थे कि हमको चीटिक है और भी कई कारण है लेकिन उसमें सबसे बादा कारण यही है कि आते आत्म श्वास के बईया से यह हमको सेटे रिपर अकम मिली बीजेपी की हार की बड़ी बज़ा है राश्क्रिय स्वयम सेवक संघ का साथ ना मिलना संघ की बेरुखी ने बीजेपी के वोटों पर बड़ा असर डाला पिछले दो चुनावों में संघ ने बीजेपी उम्मीदवारों को जिताने के लिए पूरी ताकत जोकी पर इस बार उम्मीदवारों को टिकेट देने में राय न लेने के बाद संघ ने दूरी बना ली जिसका असर प्रचार से लेकर वोटिंग तक नज़र आया यही बज़े है कि 400 पार का नारा दिये जाने के बार बीजेपी वहुमत पाने से पीछे रह गई बीजेपी के उलट अखिलेश यादव ने 2022 विधान सवा चुनाव के बाद ही अपनी रणनीती में बदलाव कर दिया अखिलेश लगातार पिछडा दलित अनपसंध्यक यनी पीडिये का मुद्दा उठाते रहे पीडिये के हिसाब से टिक्टो का बटवारा हुआ आखिरी वत्त में प्रत्याशी भी बदले गए अखिरेश ने यादाव मुस्लिम के बजाए दूसरी जाकियों पर फोकस किया यूपी में समाजबादी पार्टी ने सिर्फ पात सीटों पर यादाव और चार सीटों पर मुस्लिम उमीदवारों को टिक्ट दिया कुन मिलाकर 320, 70, 70, 70 प्रत्याशी उतारे गए यूपी में 20% के खरीब मुस्लिम मत दाता है मुस्लिम आवादी वारी सीटों पर धुरुवी करन डोकने के लिए हिंदू उमीदवारों को टिकेट दिया बियस पी ने भी बड़ी संच्या में मुस्लिम समुदाय के प्रत्याशी उतारे पर मुस्लिमों के 90% गोट इंडी गटबंधन को ही मिले अब तक बीज़ेपी चुनावी फॉर्मूले इस्तवार करके जीता असल करती थी पर इस बार विपक्षी दलों के चुनावी फंडे बीज़ेपी पर भारी पड़ गए यूपर रिपोर्ट सी मीडिया कलाए नतीजों से ऐसा लगता है कि देश में गटबंधन का दौट फिर से शुरूँ हो चुका है ये गटबंधन का ही नतीजा है कि उत्तर प्रदेश में जाती और धर्म दोनों चल गिया बीजेपी का धर्म तो यूपी में नहीं चला लेकिन जिनका चला उन्हें धर्म और जाती दोनों आदार पर सीटों का फायदा मिला मुस्लिमों ने बीजेपी के खलाब जाकर एक तरफा वोट किया चुनाव में धर्म को बीजेपी ने यूपी में मुद्दा बनाया था और इंडिया गड़बंदर ने भी दोनों को धर्म के अधार पर ज्यादा से ज्यादा सीचे मिलने के उम्मीद भी थी, क्योंकि आयोग्धिया में राम मंदे निर्मान से बीजेपी की बहुत ज्यादा उम्मीद है, लेकि नतीजों में हासित ज्यादा कुछ नहीं हुआ, बीजेपी का धर्म नहीं चला. यूपी में सबसे ज्यादा इंडी गडबंधन को फाइदा हुआ इसमें भी समाजवादी पार्टी काफी आगे निकल गए यानि इंडी गडबंधन का धर्म और जाती वाला दाव काम कर गया समाजवादी पार्टी ने इस बाद 37 सीटों पर जीत दर्ज की है जब कि इससे पहले एसपी को 2019 में 5 सीटे और 2014 में भी 5 सीटे ही मीली थी यूपी में एसपी की इस बड़ी जीत की बड़ी वजए मुस्लिम वोटर्स का बीजेपी के खिलाब एक मुश्ट वोट करना रहा है यही बज़ा है कि इंडी गडबंधन के खुल 5 मुस्लिम उमीदबारों ने जीत दर्ज की जिसमें 4 उमीदबार समाजबादी पार्टी के टिकेट पर लड़े थे नतीजों से पता चलता है कि जिन राज्यों में गडबंधन करके चुनाव लड़ा गया वहार राज़नीतिक दलों को फाइदा ही हुआ तो क्या एक बार फिर से गडबंधन का दौर शुरू हो गया है क्योंकि इस बार किसे भी पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिला है जबकि साल 2014 में 282 सीचों के साथ बीजेपी को पूर्ण बहुमत मिला था ऐसा ही 2019 में हुआ जब 303 सीचों के साथ बीजेपी को बहुमत मिला बीजेपी सीचों के मामले में भले ही अवल है लेकिन सरकार तो एंडी कीप बनेगी यानि गंदंदन का वही दौर फिर से लौट आया है जो 2014 से पहले चल रहा था येरो रिपोर्ट जी मीडिया बीजेपी को उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल में सीचों का सबसे ज्यादा नुपसान हुआ यहां के मुस्लिम वोटर्स ने बीजेपी के खलाफ एक तरफा उड़ किया जिससे इन राज्यों से मुस्लिम सांसद भी ज्यादा चुने गए देखे इस बार के लोगसावा चुनाओं में कोई 26 मुस्लिम सांसद चुने गए हैं मुस्लिम सांसदों के मामले में उत्तर प्रदेश दूसरे नंबर पर है यह जानकारी आपको आगे देंगे लेकिन इस वक्त इंडिया गटबंदन की बैठा खत्म होने के बाद फर्गे बोल रहे हैं सुन्ते आज के पुलिटिकल सिचुएशन पर और आज की जो परिस्तिती है उसकर बहुत से सजेशन आया चर्चा हो गई और यह निसकेश आखरी नहीं निकला कि हम सम दिनके एक एकी वाइसमे ने कहिना चाहिए जो मैं आपको पढ़के गदाओं लाए बात की एक अन। बात की खैशन आपको लाए लाए वार लाए वन नात jsूशन प्रफिटीन के लिख खाना पर लाए अचाईबी पुप्ति पूरी कहीतरंत पुप्तित स्धूश पूरी अपतित्यूजन के बच्शनों टाप मेंध। पुझ세ज पूर को बच्पतितर्स अप्तितित्यूट ओ नाच्य सतर्सडर्नों गिए अओ करेहismना गिएकितेत लोग मध्टिता लोडसेश पूर्पलश्यस कि अपिरो हुआ ही जड़ाय सर्कंप विल्याम थाता हुए्ट मुलिटा मुझ मेरा है जडे से लखम फिल जThere दोरानी अचेकाट प्वलिप इस आपचान छिर folा की अपड़ वुप सोहु प्रियति गायत सह Robinson गार्जुन गर्गे इंडिया गड़बंदन की बैठक के बाद उन्होंने ये कहा कि जनादेश प्याम मोधी के खलाफ है लेकिन जो जनादेश इंडिया गड़बंदन को वोटरस ने दिया है हम उसका विश्वागत करते हैं और पूरी ताकत से हम ये लड़ाई अपनी लड़ते रहेंगे 14 और 2019 में विपक्ष की कोई पार्टी इतनी सीटे भी नहीं लापा रही थी कि संसत में नेता विपक्ष का पद पा सकती लेकिन इस बार विपक्ष ने ना सिर्फ 232 सीटे जीती बलकि कॉंगरस ने 99 सीटे जीत कर नेता विपक्ष बनने की गैरेंटी भी हासिल कर ली और दिर्जस्त बात तो यह है कि 10 साल बाद आखिरकार विपक्ष इस बात पर मीटिंग कर पाया कि उसे सरकार बनानी चाहिए या नहीं और आगे की रननीती क्या होनी चाहिए हारा कि इंडिया गटबंदन में सरकार बनाने का इरादा त्याग दिया है लेकिन उसके तेवर देखकर ही पता चल रहा है कि इस बार मोधी सरकार को विपक्ष से करी चुनोती मिलने वाली है इसे ही विपक्ष अपनी जीत बता रहा है और आखिर में हम बात करेंगे लोग सबाद चुनाव के परिणाम से बीजेपी को मिले एक बड़े संकेत की ये संकेत माराश रोकों को लेकर है पिछली बार जब श्रिवसेरा के साथ बीजेपी चुनावी मैदा दी है मारा जा रहा है कि यूपी में सरकार के कामकाश करने के तरीके बड़ सकते हैğ और दो साल के बाद आने बाले विधान समय को देखते हुए सरकार के काम करने के तरीकों में बड़लावा सकता है यहां पर सीटे कम हुई हैं तो no doubt प्रसमिचिप उतरपरदेस सरकार के उपर उठते हैं और यहां का जो मॉडल है उसके उपर उठते हैं तो उस तरीके से कहा जा सकता है कि कहीं ने कहीं सरकार को अपने काम करने के तरीके में कुछ चेज़िस करने पड़ेगी पर उसका मतलब यह भी नहीं है कि लाइन आडर से खिर्वार किया जाए कहीं ने कहीं सरकार को कुछ फ्लैक्समिरेटी लाना होगा विपक्षी पाटियां बुल्डोजर को लेकर सवाल पूछ रही है इसकी बड़ा यह भी है साल 2017 से 2024 तर यूपी में माफिया, गैंगेस्टर और अपराधियों की 12,000 रुपरे के संपतिया तो सीट की गई है यह उसे बुल्डोजर से धुस्त किया गया है 2017 के दोरान यूपी में योगी सरकार बनेगी इसमें अब कोई संचा नहीं है आज इंडिये अलाइंस के नेताओं ने भी साफ कर दिया कि फिल्हाल वो विपक्ष में ही वैठेंगे सरकार बनाने की कोई कोशिश नहीं करेंगे हाला कि आज सुबह संजयराओ कह रहते कि BJP के पास तो सिर्फ 240 हैं जबकि इंडिये अलाइंस के पास ठाइक ओएंपीज हैं नितिश कुमार और चंदरबावु तो सब के दोस्त हैं लेकिन चंदरबावु नाइडू ने डिल्ली पहुंचने से पहले हैधरबाद में ही कह दिया कि वो एंडिये के साथ हैं और इंडिये के साथ ही रहेंगे इंडिये की मीटिंग में सा लेने के लिए ही दिल्ली जा रहे है नितिश कुमार की पार्टी जेडियू ने भी क्लियर कर दिया कि नितिश कुमार इंडिये के साथ है और इंडिये के साथ ही रहेंगे इसके बाद शाम को बलकार उन्खरगे ने कहा कि इंडिया लाइंग सरकार बनाने की कोई कोशिश नहीं करेगा अब सवाथ सिर्फ इतना है कि दरिद मोधी पहली बार ऐसी सरकार का नित्रतु करेंगे जो सेहुगी दिलों के सपोर्ट पर्टी की होती यहाँ पर तस्वीर देखिया बाद और किस ओडर में खड़े वो देखिया बाद प्रधान मंत्री बोधी उनके ठीक राइस है बिजेपी रंडाली यहाँ पर तस्वीर फोड़ी जिकाट गई लेकिन यहाँ पर राजना सिंग जी भी है हमें चाहें उसके आले ग्रह मंत्री यहाँ पर चंद्रवाब उनाएड़ी एकदम भगल दे फिर नितीश फिर एगनार चिंद दे फिर प्रफुल पर सोचिए क्या मेसेजिंग है बीजेपी को दो सुचालीज सीटे मिली है यह बहुमत के आकड़े से 32 सीटे कम है और इसलिए एंडिये के घटक दलों की एहमिय और बड़ी गोदी मीडिया दा अक्रार अब के बार गठ बंदन सरकार इस दिता तो अनू दिखा गला एनिया कुदे नाल फीडबेक मांग रहे हैं अच्छे दिन के दे आए जेडियां गटबंदन सरकार दियां एंडी ए दिया जेडियां पार्टियां जिन अदा एक एक इक सिर्फ एंपि आया है उननू हंड़ेट परसंट बेनिफिट होएगा यह नहीं होएगा कि ओ ब्लैक मिलिंग करनेंगे इस गटबंदन सरकार दी जिड़ मोदी जी नितरत करन जा रहे नहीं जा रहे कि कि यह चीज़ लेकिन 5 आदी नाल करना से काल नम है सरकार जड़ी और यंगटंदन दी उनन्हों एक बें चाल में ते देश इत्विच करेओ कम ना कर देओपठा कमाल ते पादियो तम्हाल देश दुनिया देविच डंके देओद्यु बजा प्रदब लंका देओ लगा लार्यां लप्या महीं एक लॉप लॉपर लॉपर ऐने यहनिया कुदे नाल करना सफिर्व काल देश्य टिश पादेत ते पूर्ने ते कसूर्ने एक कित्थे देश नू लिजानगे नमी सरकार लेक चनौती ते गोदी मीडिया ली नालो नाल चनौती एना दे उत्ते कारवाई होनी चाहिए यह नहीं मेरा ख्याल है क्याओन वले दिनां दे विच मां जोग सुप्रीम कोट नू एस तरहं दे कई लिटमस टेस्ट आंदे विच्वान निकलना पहिए गाँ